प्रताड़ित का क्या मतलब? प्रताड़ित तो हम होते हैं। जब उनकी आबादी बढ़ जाती है तो अपना मकान, दुकान, घर बार, बहन, बेटी, बेटियां, बहुएं बहुएं छोड़ के भागते हैं और अपने बच, अपने बच्चों की मुंह का चावल भिगोआ हुआ खून खाते हैं, खून खून। पहले हम खत्म हुए, फिर सिख खत्म हुए, फिर जो कहते हैं हम खान और पठान हैं, वो अपनी बहन बेटियों को छोड़ छोड़ के भागे। मेरा बचपना उसी मस्जिद के अंदर, जिसे आप मस्जिद कहते हैं, उसी मंदिर में खेलते हुए बीता है कि जो सच्चे मुसलमान हैं मक्का और मदीना में, उनके वैज्ञानिकों को बुलाए, उनके धर्माचार्यों को बुलाए और बुला के उस स्थान को दिखाए और बोले कि क्या यह मस्जिद है।
नमस्कार, स्वागत है आपका PoliticalKnockout में। Gyanvapi masjid का कल भी सर्वे नहीं हो पाया। कल वीडियोग्राफी होनी थी लेकिन मुस्लिम पक्ष के लोगों ने वीडियोग्राफी भी नहीं होने दी। इसी पर आज हम बनारस के कुछ लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ये लोग बनारस के हैं लेकिन रहते दिल्ली के अंदर हैं। इनसे जानते हैं कि बनारस में जो Gyanvapi masjid है उसका क्या रहस्य है और जो वीडियोग्राफी नहीं होने दी जा रही है उसका क्या कारण है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। पहले तो यही जानना चाहेंगे कि Gyanvapi masjid के तहखाने में क्या है।
आप Gyanvapi masjid क्यों कह रहे हैं? हाँ। Gyanvapi का मतलब ज्ञान का तालाब, जहां भगवान शिव ने अपनी अर्धांगिनी को ज्ञान की शिक्षा दी थी और त्रिशूल से एक कुंड बनाया था, उस कुंड का नाम Gyanvapi है। जब इस्लाम इस देश में नहीं आया था, उससे भी हजारों साल पहले वो Gyanvapi हमारे पुस्तकों में दर्ज है, हमारे वेदों में दर्ज है। तब जब Gyanvapi का आप नाम लेते हो तो मस्जिद करके Gyanvapi का अपमान मत कीजिए।
अच्छा सर, उसकी वीडियोग्राफी करने के शासन ने आदेश दिए हैं कि इसकी वीडियोग्राफी की जाए, क्योंकि हिंदू पक्ष को, हिंदू पक्ष ये चाहता है कि Gyanvapi की वीडियोग्राफी हो और वो मंदिर में ही उसको ऐड किया जाए, जोड़ा जाए। इस पे क्या कहना चाहेंगे? लोग वीडियोग्राफी नहीं होने दे रहे जो मुस्लिम पक्ष के लोग हैं।
मैं कहना चाहता हूं इस्लाम के उन लोगों से जो आज देश में कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, तुम सच्चे मुसलमान तो हो ही नहीं। सच्चे मुसलमान तो हैं मक्का और मदीना में, जो आपको मुसलमान मानते ही नहीं। तुमने दो रुपयों के लिए अपने पूर्वजों का संस्कार भूल गए, उनका धर्म भूल गए, लालच वशीभूत जाकर के इस्लाम ग्रहण कर लेते हो, तो हम आपको मुसलमान क्यों माने? मुसलमान सच्चे होते तो हिंदुओं की कमाई हुई धन से, अर्जित की हुई धन से हज पे नहीं जाते। जिस दिन तुम हज पे सब्सिडी देने का बहिष्कार कर दोगे, उस दिन हम आपको मुसलमान मानेंगे। जिस दिन सरकारी अनुदान लेना छोड़ दोगे, उस दिन हम तुम्हें मुसलमान मानेंगे। तुम मुसलमान हो ही नहीं, तुम हमारे उस मंदिर पे कब्जा करके बैठे हो, वहाँ की कमाई से अपनी पेट पालते हो। हमें क्या पता नहीं कि आप उसका बहिष्कार क्यों कर रहे हो।
आज हमें घुसने क्यों नहीं दे रहे हो? क्योंकि मेरा बचपना उसी मस्जिद के अंदर, जिसे आप मस्जिद कहते हो, उसी मंदिर में खेलते हुए बीता है। मैं चौक का रहने वाला हूँ, मैंने उसको बहुत करीब से देखा है। सरकार को चाहिए कि जो सच्चे मुसलमान हैं मक्का और मदीना में, उनके वैज्ञानिकों को बुलाए, उनके धर्माचार्यों को बुलाए और बुला के उस स्थान को दिखाए और बोले कि क्या ये मस्जिद है। अगर से वो कह देते हैं मस्जिद है तो मदन लाल गुप्ता कहता पूरा धर्म छोड़ देगा, उसको मस्जिद मान लेगा, क्योंकि वो सच्चे मुसलमान हैं। उन कलाकृतियों को, हमारे शिव के पिंड जो वहाँ बने हुए हैं, हमारी जो माता की तस्वीरें बनी हुई हैं, जो ओमकार बना हुआ है, जो स्वास्तिक का निशान बना हुआ है, जो नंदी जी बने हुए हैं, जो गणेश बने हुए हैं, जो सिंगार गौरी बनी हुई हैं, सब उसी दीवार के अंदर हैं। सबसे बड़ी गलती क्या होती है इंसान से, जो औरंगजेब एक आक्रांता ने उसको तोड़ा तो हमें दिखाने के लिए पूरा विध्वंस नहीं किया, आधा तोड़ करके ऊपर दीवार बना दिया, ताकि हम हमेशा देख करके दुखी होते रहें, मन में मरते रहें कि अबे तुम्हारे देवी देवताओं का ये हश्र हमने करके रखा है। जब जब उस दृश्य को हम देखते हैं, आंखों में खून उतर के आता है। ओवैसी जैसा एक गंध, एक गंध कहता है बीस परसेंट का युद्ध। कहाँ है बीस परसेंट का युद्ध? तुम तो पांच परसेंट होने के बाद अपने आप को बीस परसेंट कहते हो।
ओवैसी कह रहे हैं कि जैसे नरसंहार पहले हुआ था अभी भी हो सकता है।
नहीं नहीं, नरसंहार तो इनकी एक आदत है। नरसंहार पहले ये हिंदुओं का करते हैं, उसके बाद शियाओं का करते हैं, उसके बाद वहाबियों का करते हैं, उसके बाद अपने भाइयों का करते हैं। जो हिंदुस्तान का ये गंद एक कहता है बीस परसेंट का युद्ध, अबे तेरे जैसे ही बीस परसेंट अफगानिस्तान में थे, तेरे जैसे ही थे जिन्होंने उन्हें बुलाया। बांग्लादेशी को जैसे तुम बुला रहे हो, रोहिंग्या को तुम बुला रहे हो, तो इन जैसे कुत्तों ने अफगानिस्तान में उन आतंकवादियों को बुलाया। हमारे पहले हम खत्म हुए, फिर सिख खत्म हुए, फिर जो कहते हैं हम खान और पठान हैं, वो अपनी बहन बेटियों को छोड़ छोड़ के भागे। अबे आंखें तो तू अपनी खोल, जिस दिन वो आएंगे हम तो मर जाएंगे, लेकिन तुम अपनी माँ बहन बेटियों को जैसे खान पठान अफगानिस्तान में छोड़ के भागे वैसे छोड़ के भागोगे, वरना जीना सीख लो। हर हर महादेव का जब जयघोष होता है तो मतलब युद्ध का आगाज होता है। जब भगवान शिव अपने को स्थापित करने के लिए आते हैं जब भगवान धर्म को स्थापित करने के लिए आते हैं तो इसी भारत भूमि पे, इसी धर्म भूमि पे हजारों युद्ध हुए हैं, करोड़ों नरसंहार हुए हैं, करोड़ों लोग बलिदान हुए हैं। उस बलिदान की गाथा को हमें मत जगा, मत दिखा, उस दृश्य को हमें समझने पे आंदोलित मत कर। हम तो कोर्ट को मानने वाले हैं, हम पुलिस को मानने वाले हैं, हम फौज को मानने वाले हैं, लेकिन जिस दिन तुम तलवारें हमारी गर्दनों पे रख दोगे, अब हम कान पकड़कर भागने वाले नहीं हैं। वो काल इंदिरा नेहरू गांधी का था जिसमें कश्मीर से हिंदू भाग गया, जिसमें बंगाल से हिंदू भाग गया, जिसमें पाकिस्तान से हिंदू भाग गया, जिसमें अफगानिस्तान से, बांग्लादेश से हिंदू समाप्त हो गया। अब हमारी आंखें खोल चुका है ओवैसी। Modi जी ने हिंदुत्व को उतना नहीं जगाया, Yogi जी ने उतना नहीं जगाया जितना ये योग ओवैसी जगाता है। हे ईश्वर, इस देश में पांच ओवैसी और पैदा कर दे, हिंदू राष्ट्र बन जाएगा, ये हिंदू देश बन जाएगा। बस भगवान से मैं एक ही कामना करता हूं कि इस धरती को पांच ओवैसी जैसे गद्दार दे दे।
अच्छा, मेरा आपसे एक सवाल ये है, आप बनारस के रहने वाले हैं, आप कह रहे हैं कि मैं Gyanvapi में घूमा हूँ, मेरा खेल के वहाँ बचपन गुजरा है, उसके तहखाने की क्या मिस्ट्री है जो वहाँ पे ही मुस्लिम लोग जाने नहीं दे रहे, बार बार रोक और कभी स्टे का वो लेकर आते हैं कोर्ट से, कभी मतलब कि वहाँ कल ऐसी स्थितियाँ बन गई कि रास्तों को जाम कर दिया।
उसमें कुछ नहीं है, उसमें हमारा मंदिर है, उसमें कुछ नहीं है, उसमें हमारा मंदिर है जिसपे वो ये बैठ करके हमारे देवी देवताओं के ऊपर नमाज अता करते हैं, उनको विधर्मी बनाते हैं, उनका उनका बहुत सो मतलब क्या कह सकते हैं, मैं वो शब्द नहीं है कि हमारी देवी देवताओं पर बैठ करके वो लोग हम उनका निरादर करते हैं। वो हम देखेंगे तो हमारी आंखें खुल जाएगी, वो देखेगी तो दुनिया की आंखें खुल जाएगी, वो जब देखेंगे तो मक्का मदीना वालों की आंखें खुल जाएगी। इसलिए वो उस पाखंड को वो दिखाना नहीं चाहते। आप क्या सोचते हो, आज भी उसके अंदर बीसियों अंदर आदमी बैठ करके पत्थरों से, लकड़ियों से, लोहों से वो खुरच के मिटाने का प्रयत्न कर रहे हैं। Yogi जी को चाहिए फौरन कोर्ट का आदेश का पालन करें, पुलिस को चाहिए कि अपने बल का प्रयोग करें और जो कोर्ट ने आदेश दिया है उसका निरक्षर पालन करवाएं। देश में Yogi एक मॉडल है, देश में एक Yogi एक मॉडल है, उस मॉडल पे इन्होंने कुठाराघात किया है, जबरदस्ती रोक करके कि देखो हमने आपके Yogi की पुलिस को रोक दिया है। तो ये पुलिस की आत्म चिंतन का वक्त है, अपने आप को स्थापित करने का वक्त है। अगर पुलिस आज डर जाती है तो बार बार ऐसे ही प्रयोग होते रहेंगे। तो पुलिस को चाहिए, प्रशासन को चाहिए, कोर्ट को चाहिए कि अपने फैसले पे अडिंग रहे। जैसे ही उनका पांव खिंचता है तो कोर्ट झुक जाता है, पुलिस झुक जाती है, सरकार झुक जाती है। तो सरकार से एक ही वंदना, एक ही निवेदन कि इसे सर्वे तो किसी हालत में करवा के पूरे विश्व के मानस चित्त मानस पटल पर दिखाए कि हमारे साथ कितना अत्याचार हुआ है। आज भी हिंदू ही है अपने देश के अंदर जो प्रताड़ित होता है। जब एक हिंदू मरता है तो हमें जातीयता में बांट दिया जाता है, S C S T O B C बनिया पांडत रामभल। एक दफा की बात है, मुझसे एक दफा टीचर ने पूछा कि कुतुब मीनार का नाम क्या? मैंने कहा कुतुब मीनार किसने बनाया? मैंने कहा पृथ्वीराज चौहान ने अपनी बेटी वेदा की जम, जमुना जी में दर्शन करने के लिए बनाया, उसका शिलालेख है। ताजमहल किसने बनाया? मैं कहा तेज महालय नाम है, शिव का मंदिर है, उसके नीचे गर्भगृह है।
ठीक है, क्या मानते हैं आप कि अगर वीडियोग्राफी होती है, अगर कैमरा Gyanvapi में खुलता है तो क्या रहस्य खुल जाएंगे?
रहस्य खुल जाएंगे? रहस्य क्या है बात का है भाई? रहस्य तो कोई यही नहीं होता, सामने दिख रहा है, रहस्य किस बात का? फोटो आया, सब कुछ दिख गया, रहस्य नहीं है उसमें, छुपा हुआ नहीं है कुछ। बस तुम यूं आंख आंख बंद कर दोगे, पट्टी और यूं जाओगे ना, किसी मुसलमान को यूं दीवार छू भाई, दीवार छू के बता क्या है, तो कहेगा ये मंदिर है, ये मंदिर है।
मंदिर है। तो क्या करना चाहिए? जो लोग, जो मुस्लिम अब तक ये कहते थे कि हम कोर्ट का आदेश मानेंगे, और अब वो कोर्ट का आदेश भी नहीं मानने मान रहे हैं,
कौन सा कोर्ट, कैसा कोर्ट, कहाँ का कोर्ट? साहबानो कोर्ट, साहबानो केस में कोर्ट मान लिया गया था?
नहीं माना।
नहीं माना गया था। बीस परिस्थितियां ऐसे दिखा दूं जहां कोर्ट का आदेश मान लिया गया था।
जहां लेकिन ये खुद प्रताड़ित होते हैं वहां फिर ये ऐसा क्यों करते हैं?
कहाँ प्रताड़ित होते हैं भाई ये? मैंने तो कहीं इनको प्रताड़ित होते हुए देखा ही नहीं। अगर से ये पांच भी हैं तो लोगों को दुखी किए रखते हैं। प्रताड़ित का क्या है मतलब? प्रताड़ित तो हम होते हैं। जब उनकी आबादी बढ़ जाती है तो अपना मकान, दुकान, घर बार, बहन, बेटी, बेटियां, बहुएं बहुएं छोड़ के भागते हैं और अपने बच अपने बच्चों की मुंह का चावल भिगोआ हुआ खून खाते हैं, खून खून। और जब इसलिए ठूस दिया जाता है कि रे अपने पति का खून पी, रे अपने बेटे का खून पी, रे गाय का खून पी। तो हम तो जब प्रताड़ित होते हैं तो ऐसे होते हैं, दुनिया देखती है और दिखाया नहीं जाता।
दस दस मुसलमानों में एक हिंदू नहीं रह सकता और दस हिंदुओं में दस मुसलमान रह लेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं हो सकती उन्हें। ऐसा है यहाँ का सिस्टम।
अच्छा, जो वीडियोग्राफी होनी चाहिए Kashi विश्वनाथ में, जो Gyanvapi की वीडियोग्राफी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? क्या मान?
बिल्कुल होनी चाहिए सर, बिल्कुल होनी चाहिए एकदम।
हाँ
मंदिर ही है वो, आप उसे खोलोगे तो मंदिर ही मिलेगा आपको अंदर, वहीं पर मंदिर है, तो बिल्कुल होना चाहिए। हम तो ये कहना चाह रहे हैं,
ओवैसी कह रहे हैं कि ये सरकार भड़काना चाहती है, आपस में झगड़ा करवाना चाहती है हिंदू मुस्लिम।
ऐसा कुछ नहीं है। इतने सालों से हिंदू सोया हुआ था, अब हिंदू जगह है और अब वो सोएगा नहीं दोबारा। बस।
अरे अभी नब्बे के बाद जो तोड़े गए कश्मीर में उसे ही बना दो भाई। नब्बे के बाद तुम कहते हो अट्ठासी में मैं कानून ले आया हूं ना, उस कानून के बाद तो हमारे पचास हजार मंदिर ये कश, ये कश्मीर में तोड़ दिए गए, उन्हें तो बना दो, उन्हें बना दो, वहां भी ये खड़े नहीं होंगे। कोर्ट को तो ये कुछ मानते नहीं। जिस दिन इनकी आबादी हो जाएगी, शरिया लागू हो जाएगा, ना तो ये सुप्रीम कोर्ट बचेगा, ना वो राष्ट्रपति भवन बचेगा, ना राष्ट्रपति बचेंगे, ना वो हमारा राम मंदिर जिसे हम खून पसीने से सींच के बना रहे ना वो बचेगा। उन सबको बचाना है तो Modi जी एक बच्चा एक कानून सबके लिए, एक बच्चा दो भी नहीं, एक बच्चा। हमारी धरती बहुत छोटी हो चुकी है, अन्न इतना नहीं है कि सबको फ्री में खिलाया जा सके हराम का। ये जितने बांग्लादेशी घुसे हुए हैं ये हमारे हक की कमाई खा रहे हैं, जितने रोहिंग्या घुसे हैं हमारी नौकरी खा रहे हैं, क्योंकि इनको तो षड्यंत्र के तहत लाया गया है और षड्यंत्र के तहत इनको हमारे सरकार में घुसेड़ा जाता है। ये रोहिंग्या, ये पाकिस्तानी, ये बांग्लादेशी हमारे पुलिस महकमे में, हमारी फौज महकमे में, हमारी सरकार में नकली कागज़, नकली पहचान पत्र के साथ घुस गए हैं। उन्हें ढूंढने की आवश्यकता है। बाहर के दुश्मन को तो हम जब चाहें तब ढूंढ के मार देंगे। जो जेब के अंदर बीमारी बैठी हुई है, जो पेट के अंदर बीमारी बैठी हुई है, उससे लड़ना बड़ा मुश्किल होता है। तो पहले पेट का इलाज कर दें, जो घर में घुस के बैठे पहले उनका इलाज कर दें, फिर तो दुनिया हमारी है। विश्व गुरु हमें बनने से रोकता कौन है?
आप भी चाहते हैं कि Gyanvapi जो मस्जिद बताई जा रही है उसकी वीडियोग्राफी होनी चाहिए, आप भी मानते हैं?
बिल्कुल होनी चाहिए।
हाँ
उसमें गौरी माँ की प्रतिमा मैंने खुद देखी है, तो उसमें मंदिर ही है, वो मस्जिद नहीं है।
जी, हाँ,
इन्होंने ज़बरदस्ती मंदिर वो कब्जा कब्जा किया हुआ मस्जिद बनाई हुई है।
मस्जिद, हाँ। अच्छा, तो क्या मानते हैं कल जब वहाँ सर्वे के लिए टीम पहुंची तो मुस्लिम पक्ष के लोगों ने जाने नहीं दिया सर्वे टीम को?
बिल्कुल दरवाजे में रोक कर खड़े हो गए, किसी भी किसी भी टीम को वाले को अंदर जाने नहीं दिया।
जी जी, हाँ
वहाँ तो कमिश्नर साहब भी पहुँचे थे, उनको भी अंदर नहीं जाने दिया।
जी, तो क्या चाहते हैं आप, क्या लगता है आपको कि ये कार्रवाई होके रहेगी?
बिल्कुल होकर रहेगी।
हाँ, ये क्यों संभव है?
ये संभव है कि वो मंदिर है और मंदिर ही बनना चाहिए।
हाँ, हम्म, लगता है कि Yogi मॉडल जो है, जो Yogi सरकार करा पाएगी ये वीडियोग्राफी और मस्जिद को, मस्जिद को मतलब वो कर देगी, मंदिर में तब्दील।
बिल्कुल करा पाएगी, बिल्कुल Yogi सरकार बिल्कुल करा पाएगी। और जो हिंदुत्व हैं वो Modi जी उसके Yogi के और Modi के साथ हैं।
जी,
ये ये काम बिल्कुल होकर रहेगा, कोई नहीं रोक सकता।
हम्म, तो मुस्लिम भी अड़े हैं, मुस्लिम कहने हैं कि हम होने नहीं देंगे।
मुस्लिम जो है कुछ भी नहीं कर सकते।
हाँ,
कानून बैठी है, सरकार बैठी है, सुप्रीम कोर्ट बैठा है, सही को सही तो कहेगा ही।
हम्म, हम्म।